हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. तो NEET की घड़ी सामने आ चुकी है। अब हमारा आखिरी दंगल, दंगल सात, जिसमें हम फुल सिलेबस फिजिक्स का डिस्कशन करने वाले हैं। I hope आप लोगों ने पेपर जो है अच्छे से दिया होगा और पेपर की जो लास्ट मोमेंट की तैयारी होती है वो आपकी बहुत अच्छे से चल रही होंगी। तो शुरुआत करते हैं हमारे सॉल्यूशन की। सेक्शन ए, जिसमें आपके 35 क्वेश्चन है, सारे अटेम्प्ट करने होते हैं। तो पहला क्वेश्चन आता है, एफ और आर आपको वेक्टर दिए हुए, इनके अदिश और सदिश यानी कि डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट दोनों बताने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आता है एफ डॉट आर। तो कैसे करते हैं, देखो डायरेक्ट करेंगे अब लिखना कम से कम, ताकि हमें एग्जाम के तरीका याद रहे। आई वाले को आई से, जे वाले को जे से और के वाले को के से। तो टू और थ्री का मल्टीपल प्लस वन और टू का मल्टीपल, फिर प्लस माइनस वन और माइनस टू का मल्टीपल। तो कितना आएगा बेटा, छः और दो आठ और छः और दो आठ और दो दस, तो ये आएगा दस। तो ये दो ऑप्शन तो गलत हो गए, ठीक है। अब करना है इसका क्रॉस प्रोडक्ट। तो क्रॉस कैसे करेंगे आपको पता है ना, अपन डिटर्मिनेंट बनाते हैं इसका एक, आई जे और के, है ना। एफ क्रॉस आर कर रहा हूं तो two one minus one three two minus two, ठीक है। तो अब देखो इसको क्या सॉल्व करेंगे अपन, टू और ये आई लिखना है तो माइनस टू और प्लस टू, तो आई हो जाएगा मेरे पास minus two plus two, J हो जाएगा माइनस थ्री और प्लस फोर, और के हो जाएगा चार माइनस तीन। तो ये कितना आएगा, zero I one J one K. इसका जो मैग्नीट्यूड निकालोगे, मैग्नीट्यूड कैसे निकालोगे इसका बेटा, जीरो का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, कितना आएगा इसमें, रूट टू। तो टेन और रूट टू, ये मेरा आ गया इसका 51 का फर्स्ट आंसर। इसमें कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ते हैं हम 52 पे। 52 में आपको बोला है कि एक ब्लॉक जो है वो n minus one से n के बीच में एस एन चलता है, तो मतलब nवे सेकंड में अगर एस एन चलता है तो n प्लस वन और nवे सेकंड का रेशियो क्या होगा। तो देखो सिंपल सी बात है, S N upon S N plus one second. S N का फॉर्मूला क्या होता है, U plus half A two N minus one. ये क्या हो जाएगा, U plus half A two, अब एन की जगह रख दो N plus one minus one, बस इतना सा काम करना है। यू क्या दिया हुआ है आपको, ये रेस्ट पे था ना, तो यू की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो जीरो, ये तो जीरो हो गया, अब यहाँ जीरो रख दो, हाफ ए से हाफ ए कट जाएगा, तो ऊपर क्या आएगा two N minus one, two N plus two minus one, यानी कि टू एन प्लस वन।
तो two n plus one, two n minus one, ये हो गया आपका फर्स्ट ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो 52 का फर्स्ट ऑप्शन। 53 पे आते हैं, तीन ब्लॉक है और ये कांस्टेंट स्पीड से ऊपर जा रहे हैं। देखो कांस्टेंट वेलोसिटी अगर दिया हुआ है ना, वेलोसिटी कांस्टेंट मतलब कि एक्सेलरेशन कितना हो गया, जीरो, तो एफ नेट भी कितना आएगा, जीरो, सब पे ही नेट फोर्स जीरो आएगा। तो 53 का थर्ड ऑप्शन आ गया। आगे बढ़ते हैं, तो कांस्टेंट वेलोसिटी इसलिए नेट फोर्स जीरो बोलेंगे, ठीक है, हर ब्लॉक पे नेट फोर्स जीरो, चाहे वो एम हो, टू एम हो या थ्री एम हो। 54 में एफ दिया हुआ है और आपको टी टाइम पे डेवलप पावर बताना है, ठीक है। तो पावर एफ क्या होता है, एफ बाई मास एक्सेलरेशन होता है, और वी क्या होता है, ए डॉट डी टी, है ना। इंटीग्रेशन करेंगे तो two T I K plus three T square J K, mass one और इसका इंटीग्रेशन डी टी जीरो से टी, तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, two T square by two I cap three T cube by three J cap, है ना। और इसमें लिमिट लगा दोगे तो आपके पास आएगा T square I plus T cube J. तो पावर क्या हो जाएगा, एफ डॉट वी, एफ क्या हो जाएगा, two T I plus three T square J dot T square I plus T cube J. तो कितना हो जाएगा, two T cube plus three T five, है ना। एफ डॉट वी करेंगे तो two T cube plus three T five, third option आ गया फिफ्टी फोर का। इसमें कोई कंफ्यूजन है ना? तो सिंपल सा तरीका है, एक्सेलरेशन है ना, आप पहले एक्सेलरेशन निकाल लो फोर्स बाय मास करके और फिर इंटीग्रेट कर दो, उससे वी आ जाएगा एक्सेलरेशन का इंटीग्रेशन से, और पावर होता है एफ डॉट वी। इस फॉर्मूला को आपको काम में लेना है। इसमें कोई कंफ्यूजन बेटा? आगे बढ़ते हैं हम हमारे 55 पे। 100 किलोवाट ट्रांसमीटर है, एक घंटे में कितनी एनर्जी एमिट करेगा? तो देखो एनर्जी क्या होता है, पावर इनटू टाइम। पावर कितना है, 100 किलोवाट, टाइम कितना दिया है, एक घंटा यानी कि three six double zero second, तो कितना आएगा थ्री सिक्स एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पावर। तो इसको मैं लिख सकता हूँ, ये अपना 55 का फोर्थ आ गया। इसमें कोई कंफ्यूजन? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। 56 की बात करते हैं। देखो ग्रेविटेशनल फोर्स का वर्क पूछा है। Gravitational force is conservative force. कैसा फोर्स है? कंजर्वेटिव फोर्स का नेट वर्क डन क्या आता है? पाथ पे डिपेंड करता है क्या? नहीं करता, केवल इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है। अब चाहे आप रास्ते एक से लेके आओ, दो से या तीन से, कैसे लेके आ जाओ, इनिशियल और फाइनल पोजीशन सेम है ना, तो वर्क डन भी क्या आएगा, सेम। 56 का थर्ड ऑप्शन आ गया। आगे बढ़ते हैं 57 में आपको तीन स्फेरिकल शेल दिए हुए सिस्टम का इनर्शिया बताना है। हर एक का मास क्या है, एम, रेडियस आर। तो देखो इसके अबाउट तो क्या लिखोगे, डायामीटर, और ये दो के लिए क्या आएगा, टेंजेंट, है ना, और ये भी क्या आएगा, टेंजेंट। तो डायमीटर कितना होता है, two by three M R square होता है। टेंजेंट के अबाउट क्या होता है, two by three M R square plus M R square, यानी कि five by three M R square. तो ऐसे दो बार आएगा ना, तो फाइव बाई थ्री, इसका भी कितना आएगा, इसका भी सेम तरीके से फाइव बाई थ्री आ जाएगा। तो five by three, five by three, ten by three और two, twelve by three, twelve by three M R square यानी कि फोर एम आर स्क्वायर। ये आपका आंसर होगा। तीनों को जोड़ोगे तो twelve by three M R square यानी कि फोर एम आर स्क्वायर, ये आपका आंसर बन गया, है ना। तो एक के लिए तो डायमीटर, बाकी दो के लिए टेंजेंट। 57 का फर्स्ट हो गया। अगला आता है 58। 58 में एक प्लेनेट के लिए एस्केप वेलोसिटी और आ, दूसरे अर्थ के एस्केप वेलोसिटी में क्या रिलेशन होगा जिनकी रेडियस और डेंसिटी अर्थ की कंपैरिजन में डबल है। तो देखो एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है root two G M by R. Mass को हम क्या लिखते हैं, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, और नीचे आर आएगा। तो इसका मतलब प्रोपोर्शनल क्या होता है, आर बाहर रो रूट के अंदर। अब आपको बोला है वी ई और वी पी, है ना, तो ई आ जाएगा R of earth rho of earth, ये आएगा R of planet rho of planet. अब ये बोल रहे हैं रेडियस जो है अर्थ के कंपैरिजन में डबल है, रो भी टू टाइम्स है, तो आंसर क्या आएगा one upon two root two times one upon two root two, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन आ गया मेरा फिफ्टी एट का। इसमें कोई कंफ्यूजन है ना, तो फिफ्टी सेवन का फर्स्ट था, फिफ्टी एट का फर्स्ट है। फिर आएगा फिफ्टी नाइन। फिफ्टी नाइन में आपको दो तार दिए में, वॉल्यूम भी सेम है, पहले की क्रॉस सेक्शन ए है, दूसरे का क्रॉस सेक्शन थ्री है। फोर्स लगा के डेल्टा एल लेंथ करते हैं, तो दूसरे में कितना फोर्स लगाना पड़ेगा और उतना ही एलोंगेशन आपको करना है, ठीक है। तो एफ बराबर क्या होता है, A Y upon L delta L. दूसरे में क्या रहेगा, एरिया कितना है थ्री ए, है ना, सेम मटेरियल मतलब कि क्या हो जाएगा वाई सेम, तो वाई। अब देखो वॉल्यूम सेम है ना, मतलब कि V1 बराबर V2, इसका एरिया और लेंथ AL मान लें तो इसके लिए थ्री ए है, तो लेंथ कितनी आएगी बेटा L बाई थ्री आएगी ना, तो यहाँ L बाई थ्री आ जाएगा, है ना, और डेल्टा L तो सेम रखना है। अब दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दो तो देखो क्या आ जाएगा, ए वाई एल से डेल्टा एल सब कटेंगे, इधर आ जाएगा वन बाई नाइन, ठीक है। इसका मतलब एफ डैश कितना आ जाएगा नाइन एफ, तो नाइन एफ मतलब कि मेरा आंसर आ गया फोर्थ, फिफ्टी नाइन का, ओके। फिर अगला आता है सिक्सटी। सिक्सटी में आपको एबीसी में नेट वर्क पूछा है। देखो एबीसी एक क्या है, एक साइक्लिक प्रोसेस है। साइक्लिक प्रोसेस का जो ये एरिया अंडर ग्राफ होता है ना, उसको वर्क बोलते हैं। तो ये साइड कितनी आएगी, दो से सात यानी कि पांच, है ना, और ये कितना आएगा छह और चार, छह और दो यानी कि चार का डिफरेंस है, तो क्या आएगा हाफ भाई एरिया आता है ना, एरिया ऑफ पीवी ग्राफ, ये होता है वर्क। तो हाफ बेस है five ten power minus three, pressure है फोर टेन पावर फाइव, कितना जाएगा, हाफ बेस इंटू हाइट, वही फॉर्मूला लगाया मैंने, तो कितना आएगा बेटा आंसर, दस टेन टू द पावर टू यानी कि थाउजेंड जूल। सिक्सटी का आ गया मेरा ऑप्शन नंबर फोर, करेक्ट। अगला आता है सिक्सटी वन। सिक्सटी वन में आपको तीन प्रोसेस दिया हुआ है, तो ये बोल रहे हैं कि आइसोबेरिक, आइसोकोरिक, आइसोथर्मल, एडियाबैटिक, इस तरह की प्रोसेस है, एडियाबैटिक, आइसोथर्मल, आइसोबेरिक और आइसोकोरिक। तो ये बोल रहे हैं कि एडियाबैटिक प्रोसेस कौन सा होगा। देखो आइसोबेरिक तो ये हो गया जिसमें प्रेशर कांस्टेंट है, है ना, ये वॉल्यूम कांस्टेंट वाला हो गया आइसोकोरिक। अब ये बचे दो, दो और तीन नंबर के, तो ध्यान रखना बेटा जिसमें स्लोप ज्यादा होता है वो एडियाबैटिक होता है, तो ये ध्यान रखना स्लोप ऑफ एडियाबैटिक जो है वो ज्यादा होता है किससे, स्लोप ऑफ आइसोथर्मल से। तो बताओ एडियाबैटिक कौन सा हुआ, इसमें स्लोप किसका ज्यादा है, सेकंड का, तो सेकंड अपना आंसर हो गया, मतलब कि फर्स्ट ऑप्शन में सेकंड दिया हुआ वो आंसर हो गया, तो 61 का आंसर आएगा फर्स्ट। अगला आता है 62, सोर्स की फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, चार बीट दूसरे सोर्स के साथ जनरेट करता है, और दूसरा जो है वो 513 जो अननोन है उसकी डबल हार्मोनिक वो 513 के साथ पांच बीट बनाती है, है ना, तो अननोन फ्रीक्वेंसी बतानी है। देखो 250 हर्ट्ज क्या है, नॉन फ्रीक्वेंसी, है ना, अननोन में चार बीट आ रहे हैं, मतलब या तो 254 होगा, चार बीट बोला है ना, या 246 होगा, दो पॉसिबिलिटी है। अब ये बोल रहे हैं कि जो अननोन है उसका डबल दूसरा सन्नादी अंदर डबल हार्मोनिक, डबल, टू हार्मोनिक, यानी कि ये हो गया अपने पास टू टाइम्स। सेकंड हार्मोनिक का मतलब क्या होता है बेटा, सेकंड हार्मोनिक मतलब टू टाइम्स फ्रीक्वेंसी, तो इसका टू टाइम्स करो तो कितना आएगा, कितना आएगा ये, ये आएगा 508। इसका टू टाइम्स करो तो कितना आएगा, ये आएगा आपके पास 492। और अब अगली फ्रीक्वेंसी कौन सी ली अपन ने, 513। अब ये बोल रहे 513 के साथ पांच बीट आने चाहिए, तो अगर मैं 513 और 508 का कंपैरिजन करूं तब तो पांच बीट आ रहे हैं, लेकिन इसका कंपैरिजन करूं तो ये कितना आ रहे हैं, तो 21 बीट आ रहे हैं, है ना। तो इसका मतलब मेरा सही आंसर क्या हुआ, पांच बीट किसमें आ रहे हैं, जब डबल करने पे 508 आए, मतलब ओरिजिनल कितना था 254, ये सही हो गया, है ना, तो 254 मेरा आंसर हो गया। ओके भाई, समझना कि अननोन को आपने डबल किया, अगर 254 होगा तो 508 रहा, 246 है तो 492 आया। तो इन दोनों को कंपेयर कर रहे हैं 513 से, 513 से कंपैरिजन करने पे पांच बीट कौन देगा, ऑब्वियसली बात है 508 देगा, मतलब वो किसका डबल था, 254 का, तो वो एक्चुअल आंसर है 254।
63 में आपको बोला है कि पोटेंशियल क्या होगा। देखो हमें पता है इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में पोटेंशियल घटता है, तो यहाँ इसका मतलब है हाई पोटेंशियल और यहाँ लो पोटेंशियल है। तो बताओ हाई पोटेंशियल किस पे ज्यादा है, बी पे मैक्सिमम है, 4 आ गया 63 का। देखो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, है ना, 63 का 4, 62 का क्या था, 3 था, ठीक है। अगला आता है 64, पोलर मॉलिक्यूल क्या होते हैं? पोलर मॉलिक्यूल बेटा ऐसे होते हैं जिनमें ऑलरेडी जो इलेक्ट्रॉन का क्लाउड हो शिफ्टेड होता है। जैसे मान लो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है तो ये थोड़ा सा शिफ्ट होगा, है ना, तो इसमें इलेक्ट्रॉन का जो इफेक्ट है, सेंटर ऑफ चार्ज है, वो थोड़ा इधर आएगा, तो वहां ऑलरेडी एक डायपोल मोमेंट बन जाता है। तो इलेक्ट्रॉन क्लाउड जिनमें पहले से शिफ्ट होता है, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड ना लगाएं तो भी शिफ्टेड है, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, पोलर मॉलिक्यूल। तो ये बोलते हैं जिनमें परमानेंट डायपोल मोमेंट होते हैं, है ना, परमानेंट इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट होते हैं, उसको क्या बोलते हैं, पोलर मॉलिक्यूल। 64 का थर्ड आ गया। फिर आगे बढ़ते हैं 65 में, 65 में बोल रहे हैं 2.1 वोल्ट का सेल 10 ओम से, और देखो बिल्कुल आसान है, आप इसका सर्किट बना दो बस, ये E small R capital R, current क्या आएगी इसकी, E R plus small R, बस वैल्यू पुट करनी है। तो आई कितना दिया है, 0.2, ई है 10.1, 10 प्लस आर, तो ये हो जाएगा 10 प्लस आर बराबर 21.2 यानी कि 10.5। तो आर कितना हो जाएगा, 0.5, 0.5 यानी कि फोर्थ आंसर आ गया। इतना आसान पेपर देखो। फिर आएगा सिक्स, सिक्सटी सिक्स, ये बोल रहे हैं कि पोटेंशियोमीटर वायर 100 मीटर लंबा है और उसमें कोई पोटेंशियल, कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस अपन ने बनाया। दो सेल कनेक्ट करे फर्स्ट सीरीज में एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए और दूसरे बाद अपोजिट डायरेक्शन में, है ना, तो उनकी लेंथ आती है 50 और 10। तो आपको बताना है कि रेशियो ऑफ ईएमएफ क्या होगा। देखो बिल्कुल आसान सा केस है, आपके पास ये पोटेंशियोमीटर वायर मान लिया अपन ने ए बी, आपने एक्सटर्नल दो सेल कनेक्ट किए, मैं इनको ई वन ई टू मान लेता हूं। जब ये दोनों सेम पोलैरिटी में है तब जो लेंथ आ रही है वो कितनी आ रही है बेटा, ये लेंथ आ रही है एल वन बराबर 50। फिर जब आपने इन्हीं को अपोजिट पोलैरिटी में कनेक्ट किया तो अब जो नई लेंथ आई वो कितनी आई बेटा, वो रहेगी 10 सेंटीमीटर बस, E one minus E two. तो देखो E one plus E two कितना हो जाएगा, एक्स, भाई ई नेट बराबर क्या होता है, एक्स इंटू एल होता है ना, तो एक्स इंटू फिफ्टी। दूसरी इक्वेशन क्या बनेगी, E one minus E two बराबर एक्स इंटू टेन। अब दोनों इक्वेशंस को मैंने डिवाइड कर दूंगा तो इससे मेरे पास क्या आएगा, E one plus E two into one, E one minus E two into five. तो ये रहेगा E one plus E two five E one minus five E two, तो ये जाएगा four E one six E two. तो E one by E two क्या हो जाएगा आपके पास, सिक्स बाई फोर यानी कि थ्री बाई टू, ये मेरा थर्ड आंसर आ गया। ठीक है, 66 में आ जाएगा थर्ड, कोई कंफ्यूजन। 67 आपको कलर कोडिंग दिए बेटा, बहुत आसान डायरेक्ट क्वेश्चन होता है ना, विबग्योर याद कर लो, है ना भाई, विबग्योर क्या सॉरी बीबी रॉय वाला, BB Roy of Great Britain has very good wife, यही कोड है। नंबर लिख दो फिर इनके, zero one two three four five six seven eight nine. ठीक है, अब बताओ येलो कौन से नंबर पर आता है, चार, सब में चार दिया हुआ। अच्छा चेक करना ही नहीं, देखो सब में चार सात जीरो सब में दिया है तो ठीक है, ये आएगा चार नंबर। वॉयलेट कौन से नंबर पे, सात पे। ब्राउन कौन से नंबर पे होता है, टेन की पावर वन आएगी, और गोल्ड का मतलब होता है प्लस माइनस पांच परसेंट। ठीक है, तो आपका आंसर आएगा फोर सेवन और टेन की पावर वन, तो फोर सेवन टेन की पावर वन प्लस माइनस पांच परसेंट यानी चार सौ सत्तर प्लस माइनस पांच परसेंट आपका आंसर आया सिक्सटी सेवन का टू। ओके, बस ये कोड या, याद करना है और I hope सभी को ये कोड रटा हुआ होगा। सिक्सटी एट में आते हैं, ये बोल रहे हैं डायपोल मोमेंट मैक्सिमम कब होगा। देखो दो वेक्टर है ना, उनके बीच का एंगल जब मिनिमम होता है तो एडिशन मैक्सिमम आता है। यहाँ एंगल कितना है नाइंटी डिग्री, यहाँ कितना है वन एटी, यहाँ कितना है थर्टी, दोनों डायपोल मोमेंट ऐसे, और यहाँ कितना है सिक्सटी। ठीक है, तो नाइंटी वन एटी, अब सबसे कम एंगल कब है, सी पे, तो सी अपना आंसर हो गया, मतलब थर्ड आंसर आ गया सिक्सटी एट का। ओके, जब भी डायपोल मोमेंट मैक्सिमम आएगा इसका मतलब एंगल दोनों मैग्नेट के डायपोल मोमेंट में कम से कम होना चाहिए। एंगल जितना कम होता है वेक्टर एडिशन उतना ही ज्यादा आता है। ठीक है, सिक्सटी नाइन बातें। सिक्सटी नाइन में बोला है कि R one R two radius के दो कंडक्टिंग लूप है, आर वन अगर are to तो उनमें एम क्या होगा। देखो आर वन तो बहुत बड़ा लूप है, are to छोटा सा लूप है, इसमें अगर करंट फ्लो करवाते हैं तो इसमें कितना फ्लक्स आएगा, है ना। तो देखो फ्लक्स टू में कैसे निकालोगे, area of two magnetic field of one, area two क्या है pi R two square, magnetic field क्या आता है mu naught I one upon two R one. अब I one के अलावा जो कुछ है वो सबको लिख दो, mu naught pi R two square upon two R one I. I के अलावा जो सब कुछ है वो होता है म्यूचुअल इंडक्टेंस। तो क्या आ रहा है R two square upon R one, मेरा आंसर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। तो सिक्सटी एट आ गया, इसमें थर्ड ऑप्शन आ गया, सिक्सटी नाइन में थर्ड ऑप्शन आ गया, है ना, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। सेवेंटी, सेवेंटी में आपको बोला है कि सिक्सटी मिली एम्पियर की करंट आ रही है, उसमें इतनी एनर्जी आती है, तो U बराबर क्या होता है बेटा, half L I square. U कितना दिया है twenty five milli joule, half L पूछा है सिक्सटी मिली मतलब माइनस तीन और स्क्वायर कर दो, सॉल्व करोगे तो एल आ जाएगा फिफ्टी टेन पर माइनस थ्री, सिक्सटी का square three six double zero ten पर माइनस सिक्स, कितना आएगा फाइव बाई थर्टी सिक्स।
है ना, यह रहेगा माइनस चार, ऊपर बचेगी माइनस दो और माइनस चार, तो प्लस दो पाँच सौ बटा थर्टी सिक्स, है ना, तो पाँच सौ बटा थर्टी सिक्स। अब देखो ऑप्शन सारे सेम है ना, तो ऑब्वियसली बात है ये बीस से तो कटेगा नहीं, बीस से कम बार कटेगा, बीस से कम एक ही ऑप्शन है मेरे पास, है ना, और दस से ज्यादा और बीस से कम ऐसा आंसर आएगा, तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड। कैलकुलेशन नहीं करनी, ऑप्शन चेक कर लो बस। अब 71 में आपको लैम्प दिया हुआ है और एसी सोर्स में जोड़ा है, 100 वाट पावर यूज कर रहा है, तो ये आपको पीक करंट बताना है। तो देखो पावर क्या होता है, है ना, पावर होता है वी स्क्वायर अपॉन are, और ये बल्ब दिया ना इसको प्योर रेजिस्टेंस की तरह मानेंगे, तो वी स्क्वायर सौ, दो सौ का स्क्वायर आर, आर कितना आएगा बेटा, आर आएगा 400 ohm. Peak current I naught क्या हो जाएगा, V naught by R, V naught हो जाएगा two hundred root two by चार सौ, तो ये आएगा वन बाई टू, इधर रूट टू तो one by root two, one by root two यानी कि पॉइंट सेवन जीरो सेवन होता है। थर्ड आंसर आ गया 71 का। ओके, फिर आगे आते हैं 72 में ई, अब इसमें ई रेडिएशन जो है वो किसी सरफेस से परफेक्ट रिफ्लेक्ट होता है, है ना, मतलब कि मोमेंटम अगर पी आया तो वापस पलट जाएगा तो मोमेंटम माइनस पी हो जाएगा, तो बताओ डेल्टा पी कितना हुआ, टू पी के बराबर, और एनर्जी और मोमेंटम का रिलेशन था ई बराबर पी सी, तो ई बराबर टू ई बाई सी, ये मेरा आंसर हो गया थर्ड, है ना भाई। परफेक्ट रिफ्लेक्टिंग में याद रखना डबल चेंज होता है मोमेंटम, और मोमेंटम एनर्जी का रिलेशन होता है ई बराबर पीसी। 72 थर्ड ऑप्शन। उसके बाद आता है 73। 73 में बोल रहे हैं कि डेढ़ गुना फ्रीक्वेंसी का आप लाइट डाल रहे हो, उसको आपने फिर फ्रीक्वेंसी को आधा कर दिया, है ना। तो देखो पहले केस में फ्रीक्वेंसी था थ्रेशोल्ड का डेढ़ गुना, दूसरे केस में फ्रीक्वेंसी जो है वो न्यू वन का हाफ है, मतलब कि पॉइंट सेवन फाइव टाइम्स हो गया। इसका मतलब न्यू टू तो थ्रेशोल्ड से भी कम है, तो बताओ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आएगा क्या? नो इफेक्ट। नो इफेक्ट मतलब इलेक्ट्रॉन निकले ही नहीं, इलेक्ट्रॉन जब नहीं निकले तो करंट आएगी क्या? नहीं आएगी, तो जीरो हो जाएगी करंट। 73 का सेकंड। 74 में बोल रहे बामर सीरीज की लास्ट लाइन की वैल्यू बताओ, है ना, वेवलेंथ बताओ, वेव नंबर पूछा कि वेव नंबर जो है ना न्यू बार, वो एक्चुअली वन अपॉन लैम्डा होता है। क्या हो जाएगा, R Z square one upon N one square minus one upon N two square. R क्या है इसमें, ten to the power seven, Z क्या है, हाइड्रोजन है। अब बोल रहे last line of Balmer series, last line of Balmer, Balmer का मतलब होता है एन वन बराबर टू और लास्ट का मतलब होता है एन टू बराबर इनफाइनाइट, तो टू का स्क्वायर और इनफाइनाइट का स्क्वायर कितना आएगा बेटा, one by four ten power seven, तो two point five into ten power six, तो two point five ten power six है ना, तो इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं point two five ten power seven ऐसे लिख दो, तो मेरा आंसर हो गया सेकंड, तो 74 का सेकंड आ जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर आता है 75, 75 में आपको तीनों इनपुट जो है पहले तो जीरो है, तो पहले एक बार जीरो रख देते हैं, जीरो जीरो जीरो, तो जीरो जीरो का मल्टीपल जीरो, फिर जीरो, फिर जीरो जीरो को मल्टीप्लाई करो, जीरो का उल्टा वन, इधर तीनों को वन रख देते हैं तो वन और वन का मल्टीपल वन, फिर वन इधर आया, वन और वन का उल्टा जीरो, तो पहले वन फिर जीरो, तो पहले वन जीरो मतलब कि सेकंड आंसर आ गया। ये तो बेटा क्रॉस चेक करने हैं इसमें, बिल्कुल हलवा क्वेश्चन है देखो, है ना, बिल्कुल इजी क्वेश्चन चल रहे हैं। सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स में बोल रहे हैं इनपुट फ्रीक्वेंसी तो आउटपुट क्या होगा। हमें पता है कि हाफ वेव का जो आउटपुट होता है वो इनपुट अगर ऐसे है तो हाफ वेव का आउटपुट क्या आता है, ये फिर ये, तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी साइकिल जो है वो एक साइकिल दोनों के एक साथ ही कंप्लीट होते हैं, तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी जो है वो इनपुट के बराबर होती है। आंसर आ गया 60। अगर यही फुल वेव होता तो आपका आंसर 120 आता, है ना। तो 76 का आंसर क्या हो गया अपना सेकंड आंसर। 77 ये बोल रहे हैं ई आर एम एस ये है, तो बी आर एम एस क्या, बी नोट क्या होगा, बी नोट होता है ई नोट बाई सी, यानी कि root two times of six three ten power eight, तो ये जाएगा two root two ten power minus eight, है ना। तो टू रूट टू यानी कि एक पॉइंट चार एक चार का डबल, तो ये आपका आंसर आएगा 77 का फर्स्ट। फिर आता है 78, सामान ये बोल रहे हैं कॉर्निया की पावर जो है 40 है, कॉर्निया के पीछे जो लेंस की उसकी मिनिमम पावर ये है, तो रेटिना और लेंस देखो समझना इसको, ये लेंस होता है और ये होता है कॉर्निया। अब लेंस और कॉर्निया जो है मिनिमम पावर पे काम कर रहे हैं, मिनिमम पावर पे तब काम करते हैं, है ना, पावर जो है वो मिनिमम तब होती है जब ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे हो, मतलब इनफाइनाइट से आने वाली रे को हमें कहां फोकस करवाना है, रेटिना पे। तो देखो टोटल पावर कितनी हो जाएगी, पी नेट आएगी मेरे पास 40 तो कॉर्निया की और लेंस की 20, टोटल मिला के 60 पावर है। तो वन अप एफ नेट क्या आएगा, वन अपॉन पी या हंड्रेड अपॉन पी कर दो, इससे आंसर सेंटीमीटर में आ जाएगा। तो हंड्रेड बाई सिक्सटी यानी कि टेन बाई सिक्स सेंटीमीटर। अब आपको v बताना है, ये v तो है ना, ये तो पूछा आपसे one upon v minus one upon u बराबर वन अपॉन एफ, तो one upon v infinite minus में वन अपॉन एफ, तो इसका मतलब v कितना आएगा f के बराबर, v f के बराबर, तो आंसर आ गया मेरा टेन बाई सिक्स यानी कि वन पॉइंट सिक्स सेवन, है ना। तो बिल्कुल इस तरीके से सॉल्व करना है आपको, पहले पावर निकाल के एफ नेट निकालना है और फिर सिंपल आपको सॉल्व करना है, है ना। और ध्यान रखना सिस्टम मिनिमम पावर पे तब काम करता है जब ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे हो, है ना। जितना ऑब्जेक्ट पास आएगा आंखों पे लोड बढ़ेगा, मतलब आंखों को ज्यादा पावर काम में लेनी पड़ेगी, ठीक है। 79 पे बात करते हैं।
ये बोल रहे रूट थ्री इंडेक्स वाले किसी कांच में कोई लाइट जो है वो 60 डिग्री पे गिरती है। तो देखो सिंपल सा केस है, आपका जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है आई और म्यू, क्या टेन आई निकालो एक बार, तो टेन आई कितना आएगा, टेन सिक्सटी यानी कि रूट थ्री आएगा, और म्यू भी कितना दिया है, रूट थ्री दिया है। इसका मतलब tan I equals to mu, इसका मतलब आई जो है वो एक्चुअली ब्रूस्टर एंगल है या पोलराइजेशन एंगल जिसको बोलते हैं अपन। तो इसका मतलब जो इंसिडेंट रे है उससे जो रिफ्लेक्टेड रे निकलेगी वो एकदम पोलराइज होकर निकलेगी, तो ये रे पोलराइज होकर निकलेगी और ये रिफ्लेक्टेड रे। ध्यान रखना जब भी इंसिडेंस एंगल ब्रूस्टर एंगल के बराबर होता है, मैंने कि पोलराइजेशन एंगल के बराबर होता है, तो रिफ्लेक्टेड और रिफ्रैक्टेड रे एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती है, तो आपस का कोण क्या आएगा 90 डिग्री, है ना। और अगर ऐसे क्लिक नहीं करता आपको ब्रूस्टर एंगल का कंसेप्ट तो कोई बात नहीं, आप स्नेल्स लॉ लगा दो, वन साइन आई बराबर म्यू साइन are, तो sine sixty root three sine R, sine sixty कितना होता है रूट थ्री बाई टू होता है ना, तो वन बाई टू बच जाएगा इधर साइन are, तो आर कितना आएगा तीस। जैसे यार तीस आया, अब यहाँ लिखो ये तीस है ये साठ है, तो ये वो कितना बचेगा नब्बे। तो या तो आप बेसिक रे ऑप्टिक्स के हिसाब से कर लो या वे ऑप्टिक्स में पोलराइजेशन क्लिक करता तो वैसे कर लो, ठीक है। तो ये सेकंड आंसर आ जाएगा 79 में, चाहे कैसे ही करो आंसर आ जाएगा सेकंड 79 में। 78 में क्या था वन, और 77 में आपका था वन, ठीक है। आगे बढ़ते हम 180 पे, अ, 80 पे। ब्रूस्टर एंगल जो है वो क्या होना चाहिए, देखो हमें पता है ब्रूस्टर एंगल जो है टेन थीटा पी जो है वो म्यू के बराबर होता है। क्या म्यू कभी एक से कम होता है क्या? नहीं, म्यू तो एक से ज्यादा होता है। म्यू एक से ज्यादा है, इसका मतलब टेन थीटा पोलराइजेशन एंगल भी जो है वो एक से ज्यादा होगा, है ना। इसका मतलब ये हो गया कि थीटा पी जो है वो 45 के ऊपर होना चाहिए। 45 के ऊपर कौन सी रेंज आ रही है बेटा, ये आ गया अपना फर्स्ट आंसर, है ना, 80 का फर्स्ट, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर 81 आता है, घन की जो भुजा है, है ना, यानी कि साइड है वो 1.2 टेन पावर माइनस टू है, इसका वॉल्यूम कितना होगा, तो वॉल्यूम हो जाएगा 1.2 टेन पावर माइनस टू, मतलब <coughs> ये तो ए दिया हुआ है तो वॉल्यूम हो जाएगा ए क्यूब। तो देखो 1.2 की पावर 3 करो, टेन पावर माइनस टू करो, ध्यान रखना साइड लेंथ में जितने सिग्निफिकेंट फिगर है ना आंसर में भी उतने आएंगे। तो मेरा आंसर में ऑब्वियसली बात है ये तो गलत हो गया, सिग्निफिकेंट फिगर के हिसाब से ये भी गलत हो गया, बचे दो ऑप्शन। 12 का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा 144, फिर उसको 1.2 से मल्टीप्लाई करो, ऑब्वियसली बात है एक तो नहीं आएगा ना, तो ये भी गलत है, तो बचा हुआ फर्स्ट सही हो गया अपना आंसर। ज्यादा सोल्व नहीं करना बेटा, है ना, बिल्कुल आंसर तीन गलत ढूंढ लो, चौथा बचा हुआ सही रहता है, तो तीन कंफर्म गलत है, एक सही है, ज्यादा कैलकुलेशन पूरा आंसर तक जाने की जरूरत नहीं है। 82 आपको ऐड करना है, देखो एडिशन समझना, पॉइंट का इसमें दो वैल्यू है, इसमें पॉइंट के बाद एक वैल्यू है, इसमें पॉइंट का तीन वैल्यू है। जो पॉइंट के बाद मिनिमम होते हैं ना, आंसर में भी उतनी ही वैल्यू आती है पॉइंट के बाद। तो यहाँ मिनिमम कितनी, एक, तो यहाँ तीन आ रही गलत, एक भी नहीं आ रही गलत, दो आ रही गलत, एक ही आ रही है, तो ये सही हो गया। एडिशन करना नहीं है, एडिशन तो तब करते हैं जब तीन ऑप्शन गलत नहीं होते। अब मुझे पक्का पता लग गया तीन तो गलत है, तो फिर मैं एडिशन क्यों करूं भाई, टाइम क्यों वेस्ट करना है एग्जाम में। आप डायरेक्ट तीन गलत पता लग गए, डायरेक्ट 82 पे थर्ड टिक कर दो। अब अगर ये चौथा भी आंसर मान लो मैच नहीं किया ना, तो क्वेश्चन ही बोनस हो जाएगा, टेंशन नहीं लेनी अपन को। NEET में अगर आपने तीन गलत ऑप्शन ढूंढ लिए बिना मेहनत किए, मतलब कम मेहनत में कम टाइम में, तो बेटा ये अच्छी बात मानी जाएगी। तीन गलत ऑप्शन ढूंढ लो, तीन गलत पक्के हैं ना, तो चौथा बचा हुआ सही है। फिर सही आ रहा कि नहीं आ रहा ये चेक करने में टाइम वेस्ट नहीं करना है। ओके बेटा, तो 82 का मेरा आंसर आ जाएगा थर्ड। 83 में आएगा रेडियस में परसेंट एरर तीन है तो वॉल्यूम में क्या होगा, वॉल्यूम रेडियस की थ्री पावर पे डिपेंड करता है, तो वॉल्यूम का परसेंटेज चेंज बराबर थ्री टाइम्स ऑफ रेडियस का परसेंटेज चेंज। रेडियस में कितना, तीन का ट्रिपल नौ कर दो, 83 का फोर हो गया। 84 ये बोल रहे हैं कि प्रोजेक्टाइल के टॉप पॉइंट पे वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का होता है, वेलोसिटी होता है इधर, एक्सेलरेशन होता है डाउनवर्ड जी। आपस में एंगल कितना है 90, तो एक दूसरे के परपेंडिकुलर 84 में 4 हो गया। फिर आता है 85, 85 में बोल रहे हैं कि फाइनल वैल्यू क्या होगी, we not से आ रहा है, रेडियस को आपने आर बाई टू कर दिया। तो देखो सबसे पहले तो एनर्जी कंजर्वेशन, वो एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन करेंगे, तो M V dash R naught by two बराबर M V naught R naught, तो we dash कितना हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ we not, है ना। अब काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, half M twice of V naught का स्क्वायर, तो नई काइनेटिक एनर्जी आएगी two M V naught square, तो मेरा आंसर आ गया फोर्थ 85 में, है ना। अब आप बोलोगे सर आपने एंगुलर मोमेंटम कंजर्व क्यों करवाया, क्योंकि जब आप रस्सी के थ्रू खींच रहे हो ना, फोर्स आप इधर लगा रहे हो, तो ये जो फोर्स आ रहा है टेंशन, वो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर आ रहा है, या ऐसा बोल दो टेंशन जो है वो एक्सिस के अलोंग आ रहा है, तो टेंशन एक्सिस के अलोंग आ रहा है, इसलिए टॉर्क ऑफ टेंशन क्या है, जीरो, इसलिए एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहेगा। ठीक है बेटा, तो आपका आंसर आ गया, we dash निकाल लो, उसका काइनेटिक एनर्जी निकाल लो। सेक्शन बी ये बोल रहे हैं कि मैक्सिमम स्पीड क्या होगी, देखो डायरेक्ट फॉर्मूला है, मैक्सिमम स्पीड होती है root of G R mu plus tan theta one minus mu S tan theta, first option है ना, इसमें तो कुछ सोचने नहीं बेटा, डायरेक्ट टिक हो जाएगा ये तो। 87 ये बोल रहे हैं दो पार्टिकल जो है उनका एक्सिस से और परपेंडिकुलर जो एक्सिस हो उसमें देखो ये m1 और ये m2, है ना, इनका सेंटर ऑफ मास सपोज करो यहाँ लाई करता, तो इस एक्सिस के अबाउट आपसे इनर्शिया पूछा है, तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है बेटा मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है mu into L square. Mu का मतलब होता है रिड्यूस्ड मास, बोलो क्या होता है M one M two upon M one plus M two L square, direct formula ये भी फोर्थ आंसर हो गया 87 का। अगला आता है 88। 88 में देखो एक एम मास का ऑब्जेक्ट है लेस देन के जो है लेस देन वन है और ये आपने एस्केप वेलोसिटी से कम से फेंका है, कहने का मतलब ये हुआ। तो आप ये बोल रहे हो, वो पूछ रहे हैं कि मैक्सिमम कितनी हाइट तक जाएगा, है ना। एक बार ऑप्शन क्रॉस चेक कर सकते हैं क्या अपन? देखो आर स्क्वायर तो हाइट आएगी नहीं, हाइट तो आर की डायमेंशन में आएगी ना, ये गलत हो गया। सपोज करो के की वैल्यू अगर वन कर देता मैं, मतलब मैं एस्केप जितने से ही फेंक रहा हूं, तो क्या ये हाइट इनफाइनाइट आती कि नहीं आती? बिल्कुल आती। तो हाइट इनफाइनाइट आती, इसका मतलब कि के बराबर वन पुट करने पर हाइट इनफाइनाइट इसी में आ रही है, है ना। और अगर आप देखो तो इसमें तो के की कोई भी वैल्यू पुट कर दो फर्स्ट ऑप्शन में, कभी भी आर से ऊपर हाइट आएगी नहीं ना। फर्स्ट ऑप्शन कैसे गलत है? आप के की कोई भी वैल्यू पुट कर दो, आंसर हाइट का हमेशा आर से कम आएगा, क्योंकि ये फैक्टर हमेशा लेस देन वन आ रहा है। तो ऐसा तो नहीं कि रेडियस से कभी ज्यादा ऊपर जाएगा नहीं, बिल्कुल जाएगा भाई। आप एस्केप जितना नहीं दे रहे हो लेकिन अच्छी खासी स्पीड दे रहे हो ना, तो ऑब्जेक्ट हो सकता है टू आर हाइट पे चला जाए, थ्री are पे चला जाए, तो सेकंड भी गलत हो गया। अब बचे मेरे पास दो ऑप्शन, ठीक है। अब थोड़ा सा अपन सॉल्व करते हैं। तो देखो हाफ एम वी स्क्वायर बराबर होता है M G H one plus H upon R, ठीक है। Half M K into V E का square M G H one plus H upon R, ये होता है। भाई मैंने क्या किया, डेल्टा के में जो लॉस आएगा, काइनेटिक एनर्जी में जो लॉस आएगा वो पोटेंशियल में गेन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो एम से एम खत्म, है ना। थोड़ा सा वी का फॉर्मूला लिखेंगे, हाफ के स्क्वायर, we होता है रूट टू जी आर, तो रूट हट जाएगा, टू जी आर आ गया, G H one plus H by R. देखते हैं क्या क्या कट रहा है, टू से टू खत्म, जी से जी खत्म, ठीक है। तो ये आएगा K square R one plus H by R H, तो K square R K square H H, तो एच क्या आ जाएगा K square one minus K square R, ये आ गया। तो एच का मेरा आंसर बनेगा, क्या बनेगा बेटा, मेरा आंसर बनेगा थर्ड ऑप्शन, है ना भाई। ठीक है, अपनी किस्मत यहां उतनी काम नहीं करेगी, तीन ऑप्शन गलत मिल जाते, तीन गलत मिलते मैं तीनों टिक, तीन गलत होते ही तो फिर ये इतना कुछ करने की जरूरत ही नहीं थी ना। पर ठीक है, क्रॉस चेकिंग में बेटा ये होता है कि कभी तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, कभी नहीं मिलते, और कुछ क्वेश्चन जो है वो क्रॉस चेकिंग से होते हैं जिसमें तीन ऑप्शन गलत मिल जाते हैं, है ना। तो ये आपका वहां पे जो है दिमाग, स्मार्टनेस बोलते हैं इसको, कि आपने तीन गलत ऑप्शन ढूंढ लिए। तो 88 का मेरा क्या हो गया, थर्ड। 89 पे आते हैं।
एम मास और डी डेंसिटी की बॉल जो है वो कुछ टाइम बाद कांस्टेंट स्पीड गेन करती है, टर्मिनल स्पीड जो होती है। फिर ये बोलते हैं कि डी बाई टू डेंसिटी में अगर इसको डालें तो फोर्स क्या हो जाएगा उस पर। तो देखो जब आप किसी भी बॉल को ड्रॉप करते हो, है ना, तो ऑब्वियस सी बात है कुछ तो फोर्स जो है वो बॉयंसी फोर्स बैलेंस कर देता है, एमजी का इफेक्ट, बचा हुआ जो है वो कौन आता है फिर अपने पास ही। तो देखो डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट अगर डी है और लिक्विड की डेंसिटी डी बाई टू है, तो इसका मतलब बॉयंसी फोर्स जो है वो mg का आधा लगेगा, है ना। Liquid density D by two दिए ना, तो mg का आधा फोर्स। अब जब ये कांस्टेंट स्पीड होगी तो बचा हुआ डिफरेंस कौन बैलेंस करेगा, विस्कस फोर्स, तो बाकी विस्कस फोर्स बैलेंस कर देगा, आधा तो बॉयंसी फोर्स ने बैलेंस कर दिया डी बाई टू। यानी कि जब भी ध्यान रखना लिक्विड की डेंसिटी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी का आधा है, तो जो बॉयंट फोर्स की मैक्सिमम वैल्यू आएगी वो आएगी mg की आधी, ठीक है। तो इस हिसाब से अपना बचा हुआ जो डिफरेंस है वो विस्कस फोर्स को बैलेंस करना पड़ेगा। 89 का फोर्थ हो गया। अगला आता है अपने पास 90। 90 की बात करते हैं, बोल रहे कांस्टेंट प्रेशर और सीपीसीवी को रखते हैं, तो सीवी का मान क्या होगा भाई? सीवी का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है R upon gamma minus one, ये आ गया, है ना। और सीपी का क्या होता है? सीपी का होता है gamma R upon gamma minus one, है ना, ये सीपीसीवी होते हैं। तो आपका 89 का हो गया फोर्थ ऑप्शन, ठीक है। फिर आता है 90। 90 में बोल रहे हैं कि इनमें क्या होगा। देखो दोनों पहली बात तो सेम डायरेक्शन में है ना, तो y1 को मैं लिखूंगा a sin omega t, y2 को cos की जगह मैं लिखूंगा a sin omega t plus 90। 90 degree difference हो, फेज डिफरेंस, तो इसका मतलब a1 amplitude तो इधर आएगा, b amplitude इधर आएगा, तो रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, a square plus B square के हिसाब से देखें root A square plus B square की एस एच एम आएगी, ठीक है। बिल्कुल 90 में आपका फोर्थ ऑप्शन हो गया। ये एस एच एम का सुपरपोजिशन वेव में भी काम आता है। 92 आर रेडियस में एक इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में एन चक्कर लगाता है, तो उसमें मैग्नेटिक फील्ड का सेंटर बताना है। बी क्या होता है, किसी भी करंट कैरिंग लूप का फॉर्मूला होता है mu naught N I upon two R. अब यहाँ एन चक्कर है, है ना भाई, एन को चलो एक लूप एक इलेक्ट्रॉन इसलिए एन को वन मान लो। फ्रीक्वेंसी इंटू चार्ज ही होता है current divide by two R, तो क्या आएगा mu naught E N upon two R, mu naught E N upon two R मेरा आंसर आएगा फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। 92 में फर्स्ट आ गया, है ना, तो 91 का था अपना फर्स्ट फोर्थ, 92 का फर्स्ट। 93 पाते हैं, ये बोल रहे हैं किसी तार में आपको इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है, इस तार को आपने सर्कुलर लूप में मोड़ दिया तो मैग्नेटिक फील्ड बी है, एन टर्न्स में कन्वर्ट करते तो क्या होता? देखो एल लेंथ के तार को आपने आर रेडियस के लूप में कन्वर्ट किया तो आर की वैल्यू क्या आएगी, एल अपॉन टू पाई। उसी तार से आपने एन टर्न्स बना दिए तो एल लेंथ तो भी सेम है ना, लेकिन आर डैश क्या आएगा, एल अपॉन टू पाई का एन टाइम्स, यानी कि पहले वाली रेडियस का वन अपॉन एन टाइम्स, मतलब है ना। तो बी पहले वाला कितना था, mu naught I upon two R, बाद वाला बी डैश क्या आएगा, mu naught N I upon two R by N, तो एन स्क्वायर और बी आ जाएगा। ये आ गया मेरा फर्स्ट आंसर। 94 में क्या बोल रहा है, एन टाइप के लिए कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। देखो एन टाइप में क्या होता है, पेंटावेलेंट इंप्योरिटी मिलाते हो, ठीक है, और होल्स जो है वो माइनॉरिटी होते हैं, ठीक है, तो होल्स माइनॉरिटी होते हैं, ठीक है, और पेंटावेलेंट इंप्योरिटी जो है वो मिश्रित होती है, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट भी तो करेक्ट है, holes are minority carrier, pentavalent atoms are dopant, और पेंटावेलेंट डोप करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स जो है वो मेजोरिटी होते हैं। तो अच्छा फर्स्ट ही सही है, है ना, होल माइनॉरिटी होते हैं, पेंटावेलेंट जो है वो डोपिंग करते हैं, ठीक है। तो 94 का मेरा आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। 95 में बोला है कि प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रूट टू है, प्रिज्म एंगल 30 है, है ना, और प्रिज्म के दोनों में से एक लेयर को आपने सिल्वर कर दिया और ये वापस रिट्रेस करवाना है। देखो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, आपने 30 डिग्री एंगल के प्रिज्म में रिट्रेस करवाना है। रिट्रेस करवाना है मतलब यहाँ एंगल 90 रखना है ना, ये 30 हो गया प्रिज्म एंगल, तो ये कितना बचा 60, तो ये कितना बचेगा आर वन थर्टी बचेगा, और ये आपसे आई पूछा है, तो वन साइन आई बराबर mu sine R one sine I root two sine thirty, यानी कि root two into one by two, यानी कि वन बाई रूट टू, तो आई कितना हो जाएगा 45 डिग्री। ये मेरा थर्ड आंसर आ गया 95 में। फिर अगला आता है 96। 96 में बोल रहे हैं कि ए विड्थ की एक स्लिट है और उस पर आपने लैम्डा लाइट डाल दी, ठीक है, तो सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ बतानी। अरे सिंपल से है, सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन में जो सेंट्रल मैक्सिमा बनता है उसकी विड्थ बताओ, ऐसे बनते हैं ना पैटर्न। तो सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ क्या होती है, है ना, lambda capital D by A का डबल। तो सेकंड आंसर आ गया, ये मेरा हो गया 96 का सेकेंड 97 में बोल रहे हैं कि एक गोला जो है वो तीन पार्ट में टूटता है, सेम मास वाले एक दूसरे के परपेंडिकुलर चले जाते हैं। तो देखो पहले का मास मैंने मान लिया 5m, अब 2m और 2m तो चले गए परपेंडिकुलर, एक m किधर जाएगा, इधर v dash से जाएगा, इसको भी इसको भी मान लो। तो तीसरे वाले पार्ट की स्पीड बतानी, पहले ये क्या था रेस्ट में, बताओ कोलिजन में कोई एक्सटर्नल फोर्स लगता है क्या, नहीं, तो इसका मतलब P final बराबर P initial, P final क्या है two M V I cap, two M V J cap है ना, और m v dash vector में मान लो इनिशियल मोमेंटम जीरो है, तो v dash क्या आएगा टू वी माइनस आई और two V minus J. Answer क्या आएगा इसमें two V root two times V dash, तो टू रूट टू वी यानी कि मेरा आंसर आ गया सेकेंड आंसर, ये आ गया 97 का सेकेंड। बेटा कोई कंफ्यूजन? 98 की बात करते हैं, ये बोल रहे हैं कि दो ग्लास स्लैब आपस में जुड़ी हुई है, है ना, और इनको हटाने के लिए आपको लार्ज फोर्स लगाना पड़ता है, इनमें एक पानी की लेयर बनी हुई है ना, तो पानी की लेयर इंग्लिश में लिखा हुआ है थिन लेयर, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं पानी जो है वो एक ग्लू की तरह काम करता है, स्टिक ग्लू नहीं, एक्चुअली ये सरफेस टेंशन का इफेक्ट होता है। तो 98 में जो आपका असर्शन है वो तो ठीक है, बट रीजन जो है वो ग्लू वाला ऐसा कुछ नहीं है, स्टिक होती है एक्चुअली, वो स्टिक होने के कारण था सरफेस टेंशन, तो आपको सरफेस टेंशन का जो फोर्स है उसके अगेंस्ट एक्स्ट्रा फोर्स लगाना पड़ता है, है ना। तो आपका आंसर आ जाएगा थर्ड। 99 में क्या बोला है कि दो ऑब्जेक्ट है और इनकी हीट कैपेसिटी जो है वो टेम्परेचर के साथ बढ़ती है, मतलब जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा सी बढ़ेगा। अभी बोल रहे हैं कि ऑब्जेक्ट तो एम मास का, दूसरा भी एम मास का, एक जीरो पे एक सौ पे आपने इनको मिक्स किया तो कोई टी टेम्परेचर आएगा, तो टी टेम्परेचर किस रेंज में आएगा? तो देखो सोचो अगर मैं टी को 50 मानता, थोड़ी देर के लिए मान लो कि अगर ये 50 होता तो ऐसे समझो सी टेम्परेचर के साथ बढ़ रहा है, मतलब जीरो से 50 तक लाने में अगर आपने 50 कैलोरी हीट दी होगी तो 50 से 100 तक लाने में 100 कैलोरी हीट दोगे, है ना। अब आप सोचो ये जब 100 से 50 आएगा 100 कैलोरी रिलीज करेगा, ये जब जीरो से 50 जाएगा 50 कैलोरी गेन कर लेगा, तो 100 कैलोरी रिलीज होगी 50 गेन होगी, तो भी 50 बच गई ना, बाकी 50 क्या करेगी, उसका टेम्परेचर और बढ़ा देगी, इसका मतलब टेम्परेचर 50 से ज्यादा आएगा, है ना। वापस समझना, अब इसमें ऐसे मान लो कि अगर ये 50 तक आता, ये ऑब्जेक्ट सपोज 50 तक आता तो ये ज्यादा रिलीज करता, क्योंकि यहाँ पे एवरेज कैपेसिटी C1 है और ये C2 है, और हमें पता है C1 less than C2 आएगा। एवरेज मान लिया इस 50 से 100 की एवरेज को, चलो C2 मान लेते हैं, 0 से 50 की एवरेज को C1 मान लेते हैं, तो C1 कम है ना, तो कम हीट चाहिए, इधर से ज्यादा रिलीज हुई, एक्स्ट्रा हीट बचेगी, वो क्या करेगी, टेम्परेचर वापस 50 के ऊपर बढ़ा देगी। तो आपका आंसर आएगा 99 का फर्स्ट। देन इसके बाद आपका आंसर आता है 99 के बाद 100। 100 में आपको एक डाइपोल दिया हुआ है और ये किस डायरेक्शन मोशन करेगा। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, वेरिएबल, तो यहाँ पे फील्ड में मान लेता हूँ E1, ये E2, इसकी वजह से फोर्स लगेगा F1 और इधर से फोर्स लगेगा F2। अब बताओ ज्यादा फील्ड कौन सा है भाई, लाइन डाइवर्जिंग है तो E1 जो है वो ज्यादा रहेगा E2 से, F1 ज्यादा रहेगा F2 से, तो डायपोल किधर आएगा, राइट साइड। तो डायपोल और अपने आप मोशन कर रहा है इसलिए पोटेंशियल एनर्जी घटेगी। तो ध्यान रखना जो ऑब्जेक्ट अपने आप मोशन करता है, हमने एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया तो उसकी एनर्जी पक्का घटेगी। तो बिल्कुल इजी पेपर था, आई होप आप लोगों ने इसको अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा। और यहाँ पे आपकी जो टेस्ट सीरीज वो खत्म होती है। तो बच्चों फिजिक्स में पेपर जो है वो काफी आसान आने वाला है। कुछ क्वेश्चन अगर टफ लगते हैं तो उनको स्किप करें और बाकी जो आपके आसान क्वेश्चन हो उनको अटेम्प्ट करते रहें। ध्यान रखना 50 है क्वेश्चन और 45 अटेम्प्ट करने हैं। सेक्शन बी में कुछ क्वेश्चन जो हैं वो थोड़ा सा हाई लेवल के हो सकते हैं, ठीक है, मेंटली प्रिपेयर रहो। तो अपन को तो 45 ही करने हैं, जो टफ लगे उसको स्किप करो, है ना। कोशिश ये करना कि जितना आपको आता है एटलीस्ट उसमें से तो सारे सही हो जाए, है ना, तो आपका एक अच्छा स्कोर यहाँ बन जाएगा। ओके बच्चों, all the best, thank you.